वंदे मातरम। मैं विजय ठाकरे आपका स्वागत करता हूं Step Up Academy. आज हम लोग बात करने वाले हैं class twelfth का, जो सत्रह मार्च को एग्जाम होने वाला है economics का, उसके लिए हम लोग लेके आए हैं case study का एक सफरनामा। इस सफरनामे में हम लोग चार case study सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और ये back to back case study रहेगी ताकि हमारी अप्रोच जो है वो ज्यादा से ज्यादा बढ़ पाए। ओके, तो हम लोग बिना टाइम वेस्ट करें हम लोग अपनी जो टॉपिक है उस पर आते हैं, स्विच करेंगे यहाँ पे बहुत तेजी से। किस पे आ रहे हैं भैया? हमारा आज का जो पूरा का पूरा टॉपिक है वो है case study पे बेस्ड। चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे बोला गया है read the following hypothetical text and answer the given questions. आपको ये जो एक तरीके से देखा जाए तो इमेजिनरी कंडीशन दी के दी गई है, ये कहानी दी गई है पूरी की पूरी, और इसको पूरा आपको समझना है। समझने के बाद ही आपको क्या करना है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो आपका थ्री सिक्सटी डिग्री एनालिसिस यहाँ पे होना बहुत ज्यादा जरूरी है। चलिए हम लोग स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे बोलता है India micro small and medium enterprises, जिसको हम लोग बोलते हैं एम एस एम ई सेक्टर्स। ठीक है, तो अब एम एस एम ई सेक्टर्स की हम लोग बात करें तो थोड़ा सा दिमाग हम लोग यहाँ पे भी लाते हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज पे, जो कि एक कमेटी थी जिसका नाम था बेटा कर्वे कमेटी। अब होता क्या है, जब हम लोग ऐसे सब्स्टिट्यूट क्वेश्चन बनाने लगते हैं तो हमारा दिमाग जो है वो बहुत तेजी से काम करता है। ओके, तो मतलब कि ये टॉपिक कहीं ना कहीं एम एस एम ई से रिलेटेड है। Okay, sector is a poised for a mega transformation in twenty twenty, मतलब बहुत ज्यादा चेंजेस जो है वो हम लोगों को एम एस एम ई सेक्टर में देखने को मिलते हैं। With the launch of an Alibaba like e market place. ठीक है, अब अलीबाबा क्या है भाई, तो ये अलीबाबा है ई मार्केट प्लेस, मतलब इलेक्ट्रॉनिक मार्केट प्लेस, जहां पे चीजों को खरीदा और बेचा जा रहा है। ठीक है, तो चाइना की ये बेस्ड कंपनी है। Trendy yet affordable khadi products to appeal to the masses and digital database credit rating to help entrepreneurs avail loan. अब यहां पे ये कहा गया आपको कि यहां पे बहुत ज्यादा अब खादी प्रोडक्ट की डिमांड होने लग गई है और लोगों को बहुत ज्यादा डिजिटल डेटाबेस मिलने लग गया है यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए धीरे धीरे करके तो इसकी क्रेडिट रेटिंग भी है वो कंटिन्यूअसली बढ़ रही है। ठीक है, और यहाँ पे एंटरप्रेन्योर्स को भी क्या मिल पा रहा है, इसके कारण लोन मिल पा रहा है। मतलब एक इंडस्ट्री के स्टार्ट होने से, एक स्टार्टअप होने से मल्टीपल डायरेक्शन में कहीं ना कहीं ग्रोथ और डेवलपमेंट होने लगता है। However the M S M E sector often considered the bulwark of an economy as it contributes around twenty-nine percent to the G D P। मतलब कहीं ना कहीं जो एम एस एम ई सेक्टर है बहुत अच्छा काम कर रहा है। जब हमारी इंडिपेंडेंस हुई थी तब कुछ और कंडीशंस थी, बट आज यहाँ पे कंडीशन बहुत अच्छी हो चुकी है। जी डी पी का twenty-nine परसेंट कंट्रीब्यूशन जो है वो एम एस एम ई सेक्टर से यहाँ पे आता है and forty-eight percent to the Indian export. और एक्सपोर्ट की हम लोग बात करें तो इंडिया से जो एक्सपोर्ट हो रहा है लगभग अड़तालीस परसेंट है, जो कि एक बहुत ही अच्छा साइन है हमारे लिए, होप है हमारे लिए कि हम लोग इसको हंड्रेड परसेंट तक के ले जाएं। ओके, तो एम एस एम ई की बात बात हम लोगों ने यहाँ पे करी। This is an urgent need, मतलब there is an urgent need of major reform and policy intervention towards ensuring timely availability of low cost credit, improving ease of doing business and technological upgradation। चलिए हम लोग यहां तक के पहले समझने की कोशिश करते हैं। यहां बोलता है कि बहुत अर्जेंट है हमें क्या करना, मेजर रिफॉर्म्स करना, मतलब जो भी हमारे यहां की पॉलिसी होगी जिसको हम लोग फॉरेन पॉलिसी कहते हैं, उसमें क्या होना चाहिए, यहाँ पे चेंजेस होने चाहिए। अब यहाँ पे फॉरेन चेंजेस की बात कर रहे हैं हम लोग या फॉरेन पॉलिसी चेंजेस की बात करें तो यहाँ पे एक्सचेंज रेट आता है दोस्तों। एक्सचेंज रेट के अलावा यहाँ पे हम लोगों को सेबी को भी देखना पड़ेगा, यहाँ पे हम लोगों को डब्ल्यू टी ओ को भी ध्यान में रखना पड़ेगा, हमें फेरा फेवा की भी बात करनी पड़ेगी। इतनी सारी अप्रोच हमें रखनी पड़ेगी, मतलब यहां पे इन सब से रिलेटेड रिफॉर्म्स की बात करी गई है। And the policy interventions towards ensuring timely availability of low cost credit. अब यहां बोल रहा है कि ऐसी पॉलिसी बनाई जाए जहां पे availability of low cost credit बन जाए, improving ease of doing business, और इसके कारण जो बिजनेस है वो बहुत आसान तरीके से हम लोग कर पाए। अगर बहुत टफ कंडीशन होगी, हर चीज से लाइसेंस लेना होगा तो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा कि कोई भी इस बिजनेस में क्या करे, एंटर करे। ओके, आगे ये बात करता है टेक्नोलॉजिकली अपग्रेडेशन की हम लोग बात करते हैं तो हमारे यहाँ टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन ऐसा हो गया है कि पूरा का पूरा जो इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है, तो ये जो पूरा इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है पूरा का पूरा जो है आजकल डिजिटल पेमेंट पे काम कर रहा है। दूसरा, यहां पे अगर हम लोग बात करें तो अब यू पी आई स्टार्ट हो गया after two thousand sixteen in India, ठीक है। तो पेमेंट बहुत ही आसानी से हो गई है, ट्रांसपेरेंसी हो गई है, तो धोखाधड़ी के जो मामले हैं वो धीरे धीरे करके कम होने लग गए, ठीक है। जिसको हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि साइबर क्राइम जो है कहीं ना कहीं कम हुआ है पहले के कंपैरिजन में। ओके, चलिए, तो यहाँ पे अगर मान लेते हैं टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन होता है, पेमेंट में लेन देन आसानी से हो सकता है, दूसरा प्रोडक्ट दिखाया जा सकता है, श्योरिटी और सिक्योरिटी दोनों ही एक साथ में यहाँ पे काम कर रही है। To take on the formidable challenge of creating million of jobs, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि अगर ये ट्रेड अच्छे से होता है तो यहाँ पे जॉब्स जो है वो कंटिन्यूअसली क्या होते जाएगी, इंक्रीज होते जाएगी। और इंडिया में यही तो प्रॉब्लम है, पावर्टी का जो प्रॉब्लम है, तो पावर्टी एलिविएशन के लिए सबसे पहला क्या होना चाहिए भैया, जॉब क्रिएशन होना चाहिए। तो दूसरी कंपनी के आने से या ट्रेड बढ़ने से हमारे यहाँ जॉब क्रिएशन होगा, मतलब एम्प्लॉयमेंट और बढ़ेगी। Ensure equitable distribution of national income and achieving large scale import substitution. दूसरा, हमारी कंट्री की जो नेशनल इनकम है वो कंटिन्यूअसली ग्रोथ करेगी। दूसरा यहां पे बोलता है कि लार्ज स्केल इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन होगा, मतलब वो सारे प्रोडक्ट इंडिया में बनाए जाएंगे जो दूसरी कंट्री से अभी तक के इंपोर्ट करवाए जाते थे। इसके लिए एग्जाम्पल के लिए हम लोग याद कर सकते हैं Bata versus Adidas. Adidas बोले तो all day I dream about sports, okay. तो बाटा वर्सेस एडिडास, अगर बाटा बहुत अच्छे शूज बनाने लग जाएगा तो हम लोग एडिडास की डिमांड धीरे धीरे करके क्या कर देंगे दोस्तों, कम कर देंगे यहाँ पे, ओके। चलिए अब यहाँ पे बोलता है आगे जो स्टेटमेंट है, the World Bank has recently approved loan worth rupees seven fifty million. World Bank को और किस नाम से जानते हैं हम लोग भैया? तो हम लोग जानते हैं सर जी इसको आई बी आर डी के नाम से, मतलब International Bank for Reconstruction and Development, okay. तो इसने लोन अप्रूव किया लगभग कितने का भैया, सात सौ पचास मिलियन डॉलर का, to address the immediate liquidity and credit needs of the India M S M E sector. अब हमें काम तो करना है मगर उसके लिए चाहिए पैसा, और पैसा देने के लिए तैयार कौन है भैया यहाँ पे? World bank. लगभग कितने का लोन देने को तैयार है? सेवन फिफ्टी डॉलर का, ओके, मिलियन डॉलर का। अब यहां बोलता है कि एम एस एम ई सेक्टर इससे बहुत ज्यादा एनरिच हो जाएगा कहीं ना कहीं, that has been severely impacted by the COVID nineteen crisis. कहीं ना कहीं इमीडिएट प्रॉब्लम आई होगी एम एस एम ई सेक्टर में, वो कब आई? तो सर जी वो आई है कोविड के टाइम में। कोविड के टाइम में मैन्युफैक्चरिंग और सारा ट्रेड क्या हो गया था, ठप हो गया था, मतलब जीरो लेवल पे आ गया था, okay. This will give a push to the Atmanirbhar Bharat vision of the government. कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर भारत की बात कर रहे हैं, मतलब सेल्फ डिपेंडेंट या सेल्फ रिलायंट इंडिया की बात चल रही है यहाँ पे। तो अब हम लोग किसी भी चीज के लिए दूसरी कंट्रियों पे डिपेंडेंट नहीं होने वाले, इसीलिए हम लोगों ने एक टर्म यहाँ यूज किया है इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन। तो ये पूरा का पूरा हम लोगों ने case study को समझने की कोशिश करी। तो ये एम एस एम ई सेक्टर से केस रिलेटेड था पूरा का पूरा, और कहीं ना कहीं यहाँ पे लोन की बात करी गई जिसमें वर्ल्ड बैंक की बात करी गई, क्रेडिट अवेलेबिलिटी की बात करी गई है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चंस पे आते हैं, क्वेश्चंस पे अप्रोच रखते हैं कि क्वेश्चन क्या बोलेगा। यहाँ पे बोलता है identify which of the following is not an advantage of the M S M E sector. तो इनमें से कौन सा एम एस एम ई सेक्टर का एडवांटेज नहीं है? It is suited for the utilization of the local resources. बिल्कुल सही बात है, लोकल रिसोर्सेज का ही यहाँ पे तो यूज होगा सबसे ज्यादा। क्यों? क्योंकि ये इंडस्ट्री जो है कहीं ना कहीं फार अवे प्लेसेस या आउटस्कर्ट्स एरिया में होगी, जहां पे एम्प्लॉयमेंट लोगों को बहुत ज्यादा जरूरी है। दूसरा, वहां की लोकल रिसोर्सेज को यहाँ पे यूज करके हम लोग प्रोडक्ट बनाएंगे और दूसरों तक के पहुंचाने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा वापस case study पे जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जितने भी लोग हैं ये काम कर रहे हैं कौन से प्रोडक्ट पे भैया? खादी प्रोडक्ट्स पे, ठीक है ना। तो खादी प्रोडक्ट बहुत ज्यादा जरूरी है हमारे लिए। तो खादी प्रोडक्ट कहाँ मिलेगा? तो भैया लोकल रिसोर्सेज के पास ही मिलेगा या लोकल एरियाज में मिलेगा हम लोगों को। चलिए, तो यहाँ पे ये वाली बात तो बिल्कुल सही कही है कि यूटिलाइजेशन ऑफ लोकल रिसोर्सेज होगा। बोलता है it is helpful in creation of the employment opportunity. क्या इससे रोजगार बढ़ेगा यहाँ मार्केट में? बिल्कुल बढ़ेगा। अब वर्ल्ड बैंक कितना पैसा देने को तैयार है भाई?
Dollar seven fifty billion देने को तैयार है। चलिए, इससे नई नई इंडस्ट्रीज खुलेगी। जब नई इंडस्ट्रीज खुलेंगी तो दोनों तरीके के एम्प्लॉयमेंट होंगे यहाँ पे। जैसे यहाँ पे हम लोग बात करें तो मेंटल वर्क के लिए भी लोगों को बुलाया जाएगा और फिजिकल वर्क के लिए भी लोगों को बुलाया जाएगा। अब इसमें भी स्किल्ड लोगों की भी जरूरत होगी और अनस्किल्ड लोगों की भी जरूरत होगी। मतलब कुल मिला के यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट जो है वो बहुत तेजी से ग्रोथ करने वाला है। ओके, अब आगे क्या बोलता है, it requires more capital than labour. अब यहां पे बोल रहा है कि भैया यहां पे कैपिटल बहुत ज्यादा चाहिए और लेबर जो है वो कम चाहिए। It requires more capital, इसके लिए पैसा ज्यादा चाहिए और लेबर कम चाहिए। ठीक है, ये तो गलत बात है भैया, कैपिटल ज्यादा नहीं चाहिए, कैपिटल तो हमारे पास आ रहा है ना वर्ल्ड बैंक से कहीं ना कहीं। It requires equitable distribution of income in the country, बिल्कुल सही बात है। इससे हमारी क्या बढ़ेगी भैया, नेशनल इनकम बढ़ेगी और नेशनल इनकम बढ़ने के कारण ऑटोमेटिकली हमारे यहाँ पर कैपिटा इनकम बढ़ेगी, जिसके कारण लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगा और जैसे ही स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगा तो हमारी कंट्री डेवलप्ड से डेवलपिंग तक के नहीं, डेवलपिंग से डेवलप तक के पहुंचने की बहुत तेजी से ग्रोथ करेगी। क्यों? क्योंकि अभी क्या हो रहा है कि हमारी कंट्री काम तो कंटिन्यूअसली कर रही है, बट हमारे यहाँ सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक है वो क्या है, पॉपुलेशन। अब ये पॉपुलेशन कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रही है, इस पे कंट्रोल हम कर नहीं पा रहे, तो इसीलिए हमारी कंट्री अभी भी क्या है, डेवलपिंग है। क्या है भैया, डेवलपिंग है, मतलब चीजें अभी बहुत सारी करना बाकी है और डेवलपिंग के बाद हम लोग धीरे धीरे क्या हो जाएंगे भैया, डेवलप्ड हो जाएंगे, जब हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग और पर कैपिटा इनकम जो है बढ़ना शुरू हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे ए सही है, बी सही है, सी सही नहीं है और डी जो है बिल्कुल सही दिया गया है। तो आंसर क्या होगा सर जी, यहाँ पे आंसर होगा इसका C, it requires more capital than labour. ठीक है, तो यहाँ पे पैसे की ज्यादा आवश्यकता है, लेबर कम रहेंगे तो भी चलेगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं है और पैसा हमें कौन दे रहा है यहाँ पे, वर्ल्ड बैंक दे रहा है। कितना भैया, dollar seven fifty million. Okay, चलिए हम लोग आते हैं, अब बात करेंगे M S M E sector suffered to a large extent in COVID nineteen pandemic. कहीं ना कहीं कोविड नाइनटीन में बहुत ज्यादा सफर करता है कौन भैया, M S M E sector. Situation due to, किसके कारण ये चीजें होती है, तो ये भैया किसके कारण होती है भैया, हमारे यहाँ पैसे का जो फ्लो था वो खत्म हो गया था। अब ये पैसे के फ्लो को हम लोग क्या कहते हैं सर जी मार्केट में, तो वो कहते हैं हम लोग सर जी मार्केट में लिक्विडिटी। क्या कहते हैं, लिक्विडिटी। अब इसको हम लोग यहाँ पे बोलते हैं M S M E sector suffer to a large extent in COVID nineteen pandemic situation due to liquidity of money कह सकते हैं हम लोग यहाँ पे, या फ्लो ऑफ कैपिटल कह सकते हैं, फ्लो ऑफ मनी यहाँ पे कह सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ इसको लिखते हैं लिक्विडिटी क्रंच। क्या लिखेंगे, लिक्विडिटी क्रंच। ओके, तो यहाँ पे आंसर क्या आना चाहिए सर जी, लिक्विडिटी क्रंच मतलब सिचुएशन जो है किसके कारण हुई भाई, लिक्विडिटी क्रंच के कारण हुई। तो आंसर नंबर टू हमारा बिल्कुल सही है। आगे हम लोग बढ़ेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं जो कि असर्शन और रीजन बेस्ड है। समझते हैं सबसे पहले हम लोग, बोलता है small scale industries ensure more equitable distribution of national income and the wealth. ठीक है, तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जो होती है वहां पे इक्वालिटी के साथ, मतलब इक्वली नेशनल इनकम और वेल्थ दोनों ही क्या होता है भाई, प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट होता है। ये इसने स्टेटमेंट रखी। अब इसका रीजन क्या दे रहा था, ownership of small scale industries, जो कि किसने बनाई भाई कमेटी, कर्वे कमेटी ने ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की बात करी, is more wide spread than the ownership of the large scale industry. ये बोल रहा है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जो है वो ज्यादा स्प्रेड होती है, जिस किससे होगी भैया, तो लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज से होगी। ये इसका रीजन दिया गया है यहाँ पे। और आपको बोलता है select the correct alternative from the following. ठीक है, both assertions and reasons are true, दोनों ही बात क्या बिल्कुल सही कही गई है, या both assertion and reason are false, या दोनों ही बात यहाँ पे गलत कही गई है। तो दोनों या तो सही है या तो गलत है। मेरे हिसाब से दोनों ही बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है और ये एजर्शन का यही रीजन है। ठीक है ना, कैसे है भैया, तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज में इक्वालिटी होती है नेशनल इनकम और वेल्थ के डिस्ट्रीब्यूशन में। दूसरा, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जो है वो ज्यादा वाइड होती है और यहाँ पे लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज की बात करें तो वो कम वाइड होती है, मतलब कम में ज्यादा काम हो जाता है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज में ज्यादा रिसोर्सेज यहाँ पे लगती है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे आंसर बिल्कुल सही है हमारा। क्वेश्चन नंबर फोर पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोलता है भाई यहाँ पे, state whether the given statement is true और फॉल्स। आपको दिया हुआ है स्टेटमेंट और आपसे पूछता है कि स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है कि फॉल्स है। Small scale industries are the largest employer of the labour force in India. क्या स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज में सबसे ज्यादा लेबर फोर्स जा रही है क्या? बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज में ज्यादा लेबर फोर्स जाती है। तो इसका आंसर क्या होगा सर जी, यहाँ इसका आंसर होगा फॉल्स। मतलब ये बात जो है ये जो गलत दिया हुआ है स्टेटमेंट जो है बिल्कुल गलत है यहाँ पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम लोग बात करें तो small scale industries are the largest employer of the labour force in India. नहीं, ऐसा नहीं है। हम लोग बात करेंगे लार्ज इंडस्ट्रीज जो होती है, जिसको हम लोग महारत्ना या नवरत्ना इंडस्ट्रीज कहते हैं, उसमें ज्यादा से ज्यादा लोगों को क्या मिलता है यहाँ पे, एम्प्लॉयमेंट मिलता है। ठीक है, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट case study पे आते हैं। नेक्स्ट case study क्या बोलता है भाई, the performance of Indian economy. अब इंडियन इकोनॉमी दिमाग में सीधा सीधा ले आओ, इंडियन इकोनॉमी मतलब हम लोग यहाँ पे आई ई डी की बात कर रहे हैं। Okay, during the period of first seven five year plan nineteen fifty से लेकर नाइनटीन नाइंटी, मतलब कि यहाँ पे सेवन फाइव ईयर प्लान्स की बात करी गई है और फाइव ईयर प्लान जो है बनना शुरू हो जाते हैं प्लानिंग कमीशन बनती है नाइनटीन फिफ्टी में, फर्स्ट फाइव ईयर प्लान बनता है नाइनटीन फिफ्टी वन से लेके फिफ्टी सिक्स तक के। ओके, चलिए आगे हम लोग बात करेंगे यहाँ पे। तो बोलता है was satisfactory if not very if not very impressive. ये बोल रहा है कि यहाँ पे जो सात फाइव ईयर प्लान बनाए गए वो फार बहुत ज्यादा सेटिस्फैक्ट्री नहीं थे, बट कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंप्रेसिव भी नहीं थे, मतलब बहुत अच्छा काम नहीं किया। अब यहाँ पे जो टाइम पीरियड दिया है बेटा उसमें अपन दिमाग लगाया थोड़ा सा, तो नाइनटीन फिफ्टी से लेकर नाइनटीन नाइंटी हमारे यहाँ चल रहा था लाइसेंस राज। अब ये जो लाइसेंस राज था इसमें सारा काम किसके हाथ में दे दिया गया था? तो सर जी पब्लिक सेक्टर के हाथ में दे दिया गया था। तो पब्लिक सेक्टर अपने हिसाब से चीजों को बना रही थी, बट देखा गया वहां पे कि बहुत ज्यादा करप्शन होना स्टार्ट हो गया था। ओके, अब इसके कारण नाइनटीन नाइंटी में हमारे पे लोन जो हो गया वो हो गया डॉलर सेवन बिलियन का। अब डॉलर सेवन बिलियन का लोन हो गया, पैसा तो है नहीं हमारे पास, तो हमारे पास जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है जिनका नाम नाम है I M F and World Bank, इनने हमारा सपोर्ट किया, मगर इनने बोला कि आपको एक नई इकोनॉमिक पॉलिसी बनानी पड़ेगी जो कि नाइनटीन नाइंटी वन में बनाई गई, जिसका नाम था लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। ठीक है ना, तो ये पूरी कहानी हमारे दिमाग में आ जानी चाहिए। Okay, on the eve of independence India was an industrially backward economy. सही बात है, हमारी जो इकोनॉमी थी वो कैसी थी भाई? तो हम लोग यहां बोल सकते हैं रेंगती हुई अर्थव्यवस्था थी। कैसी थी भैया? रेंगती हुई अर्थव्यवस्था थी, जिसको हम लोग बोल सकते हैं क्रिपल्ड इकोनॉमी। क्या थी भैया? Crippled economy. अब इंडस्ट्रियल बैकवर्ड कंट्री का मतलब क्या हुआ भैया? कौन से सेक्टर की बात कर रहे हैं ये लोग? तो बात कर रहे हैं सर जी सेकेंडरी सेक्टर की। किसकी बात कर रहे हैं सर जी? Secondary sector. इसको और क्या बोल सकते हैं हम लोग? Manufacturing sector. मतलब दो सेक्टर इसमें अभी एंटरटेन नहीं करे गए हैं, ना तो यहाँ पे प्राइमरी सेक्टर एंटरटेन किया गया, ना तो टर्शरी सेक्टर एंटरटेन किया गया। Okay, but during this period of first seven plan our industries became far more diversified. कहीं ना कहीं हमारी जो इंडस्ट्रीज थी वो बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाइड हो गई, मतलब अलग अलग तरह के यहाँ पे काम होना शुरू हो गए। With the stress being laid on the public investment in the industrial sector, मतलब कहीं ना कहीं पब्लिक सेक्टर पे अब बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की अब धीरे धीरे करके ज़रूरत पड़ने लगी। तो ये कहानी है नाइनटीन फिफ्टी से लेकर नाइनटीन नाइंटी की, जिसमें सेवन फाइव ईयर प्लान की हम लोगों ने अभी बात करी है। The policy of import substitution led to protection of the domestic industries. कहीं ना कहीं इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन से बचने के लिए हम लोगों ने क्या करा भैया? इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन में क्या करते हैं हम लोग? तो जो चीजें दूसरी कंट्री में बन रही है वही चीजें हम अपनी कंट्री में बनाते हैं, ताकि लोग वो चीज ना मंगा के हमारे यहाँ की चीजों का ज्यादा इस्तेमाल करना शुरू करें। या बाटा या एडिडास को जो मैंने एग्जांपल दिया था कि बाटा को प्रेफरेंस ज्यादा देने लग जाएंगे और हमारा जो एडिडास हम लोग मंगा रहे हैं उसको यूज करना थोड़ा सा कम कर देंगे। ओके, तो ये कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर भारत की निशानी है। ओके, चलिए, against the foreign producer but we fail to promote a strong export surplus. But हमारे यहाँ एक ही प्रॉब्लम है, जब प्रोडक्शन नहीं होगा तो एक्सपोर्ट नहीं करोगे, तो एक्सपोर्ट सरप्लस तो भूल ही जाओ भाई। Although public sector expanded to a large extent, but it could not bring desired level of improvement in the secondary sector. कोशिश तो बहुत करी मगर secondary sector में बहुत ज्यादा जो improvement हो रहा था वो यहाँ पे नहीं हो पाया। Excessive government regulation, मतलब यहाँ पे हम लोग excessive government regulation को एक नाम दे देते हैं license Raj. Prevented the natural trajectory of growth of the entrepreneurship as there was no competition, no innovation. जब साथ ही साथ वाले हैं तो कोई कंपटीशन नहीं होगा, कोई इनोवेशन नहीं होगा यहाँ पे, तो ये सारा का सारा क्या हो गया, नेगेटिव पार्ट हो गया काय का, लाइसेंस राज का। No modernization on the front of the industrial sector, मतलब सेकेंडरी सेक्टर में कोई भी मॉडर्नाइजेशन, इनोवेशन, ना तो कोई भी कंपटीशन बचा हमारे यहाँ। ठीक है, चलिए अब आगे बात करते हैं हम लोग। Many P S U public sector undertaking incurred huge losses due to operational inefficiencies. कहीं ना कहीं हैवी लॉसेस पूरी इंडस्ट्रीज को यहाँ पे होने लगते हैं। रेड टेपिज्म, मतलब कहीं ना कहीं सरकार का बहुत ज्यादा इंटरफियरेंस होना हर एक एक स्टेप पे, ये भी दिक्कत दे रहा था। पुअर टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी को हम लोग अपग्रेड नहीं करना चाहते थे, दूसरों से हम लोग मदद नहीं लेना चाहते थे, and other similar reason. These P S U continued to function because it was difficult to close a government undertaking, even it is a drain on country's limited resources. कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट हो गया अब हमारे लिए कि ऐसा ना हो कि यहाँ से हमारे रिसोर्सेज क्या है दूसरी कंट्री में धीरे धीरे करके ड्रेन हो जाए, तो ये हमारे लिए एक चैलेंज है। ऑन the agriculture front, अगर हम लोग यहाँ प्राइमरी सेक्टर की बात करते हैं, due to measures taken under the green revolution. Green revolution बोले तो भैया यहाँ पे बात हो रही है नाइनटीन सिक्सटी सिक्स से लेके सिक्सटी सेवन, नाम क्या याद रखना है, नॉर्मन बोरलॉग। इंडिया में क्या रखना है, एम एस स्वामीनाथन। क्या रखना है, M S Swaminathan. Okay, India more or less became self sufficient in the production of the food grains. तो अगर यहाँ कंपैरिजन करें हम लोग यहाँ पे, तो सेकेंडरी सेक्टर का जो प्रोडक्शन है वो कम होता चला गया, बट ग्रीन रेवोल्यूशन आने के कारण यहाँ पे एग्रीकल्चर का जो प्रोडक्शन है या प्राइमरी सेक्टर का जो प्रोडक्शन है वो कंटिन्यूअसली क्या हो जाता है, यहाँ पे इंक्रीज हो जाता है। ओके, चलिए, तो यहाँ पे कंपैरिजन हो गया किसका भैया, दो सेक्टर्स का, एग्रीकल्चर सेक्टर का और सेकेंडरी सेक्टर का, मतलब हम लोग क्या बोल सकते हैं इसको, manufacturing sector. Okay, so the needs for reform of economic policy, अब क्या जरूरत है भैया इकोनॉमिक पॉलिसी में रिफॉर्म करने की, was widely felt in the context of changing global economic scenario. अगर हम लोग ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं तो हम लोगों को पूरा सीन चेंज करना पड़ेगा और यहाँ पे इकोनॉमिक रिफॉर्म करना पड़ेगा to achieve desired growth in the country. और अगर मान लेते हैं अगर आगे चल के बढ़ना है, दूसरी कंट्रियों के साथ बढ़ के काम करना है, नेक टू नेक डील करनी है, तो कहीं ना कहीं क्या करना पड़ेगा दोस्तों, अपनी पॉलिसी को चेंज करना पड़ेगा। ओके, चलिए तो अब हम लोग इसी के क्वेश्चंस की बात करते हैं। पहले, which of the following was not a reason for the public sector to play a major role in the initial phase of the Indian economic planning? Choose the correct alternative. आपसे सही चीज पूछ रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो बोलता है private entrepreneurs lacked sufficient capital for investment. यहाँ पे बोला गया है कि कहीं ना कहीं प्राइवेट सेक्टर के पास लैक्ड था सफिशिएंट कैपिटल इन्वेस्टमेंट के लिए, मतलब प्राइवेट सेक्टर के पास पैसा नहीं था कि वो यहाँ पे लगा सके। Government aimed at social welfare, क्या गवर्नमेंट यहाँ पे सोशल वेलफेयर की बात कर रही है? बिल्कुल गवर्नमेंट यहाँ पे सोशल वेलफेयर की बात कर रही थी। The market was big enough to encourage private industrialist for investment, ठीक है। तो मतलब कहीं ना कहीं यह बोल रहा है कि मार्केट जो है वो बहुत बड़ा था और एनकरेज कर रहा था प्राइवेट इंडस्ट्रियलिस्ट को काय के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए। The government wanted to protect the indigenous producer from foreign competition. बाहर से हम लोग कहीं ना कहीं लोगों को नहीं एंटरटेन करना चाह रहे थे। क्यों? क्योंकि दो सौ साल की गुलामी के बाद हमें समझ में आ गया था अगर अब कोई ट्रेड करने आएगा तो हम लोग फिर से कहीं ना कहीं गुलाम ना बन जाए, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग जब पूरे के पूरे यहाँ जो ऑप्शन है वो पढ़ चुके, एक बार क्वेश्चन को दोबारा पढ़ते हैं। बोलता है which of the following was not a reason, क्या है? Not a reason for the public sector to play a major role in the initial phase of the Indian economic planning. तो यहाँ पे एक चीज समझ में आ रही है कि कहीं ना कहीं जो मार्केट है वो बहुत बड़ा था और यहाँ पे प्राइवेट इंडस्ट्रियलिस्ट को क्या करा गया था, एनकरेज करा गया था इंडस्ट्री प्राइवेट इंडस्ट्रियलिस्ट को किसके लिए भैया, इन्वेस्टमेंट के लिए। तो ये बातें तो सही करी गई है, मगर ये जो बात है सी ऑप्शन में जो दी गई है ये बात गलत की गई है यहाँ पे। ओके, तो आंसर क्या होना चाहिए सर जी, यहाँ पे आंसर होगा यहाँ पे सी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे बोलता है inward looking trade strategies aimed at, क्या होता है भैया इसका मतलब? तो कहीं ना कहीं हम लोग यहाँ बात करें तो अगर हमारी कंट्री में हम लोग देखें तो हम लोग यहाँ पे बना रहे हैं बाटा, रिलैक्सो, मैं फूड इंडस्ट्री की बात कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। और क्या बना रहे हैं तो दो चार और कंपनी हमारे पास, बाहर से हमारे पास जो आ रही है उसके नाम हमें बहुत अच्छे से याद है, Puma, Adidas, Reebok, Spykar, X Y Z, बहुत सारे, ठीक है ना। चलिए, मतलब कहीं ना कहीं हम लोग यहां बात कर रहे हैं इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की। तो अब क्या करना पड़ेगा, हमारे जो भी इंडस्ट्रीज जो भी प्रोडक्ट बना रही है उसको यहां सेफ एंड सिक्योर करना जरूरी है। मतलब हमारी इंडस्ट्रीज को यहां पे क्या करना पड़ेगा, हमें प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है, जिससे हमारा इंटरनेशनल कंपटीशन तो हो मगर फेयर वे में हो। तो क्या लिखेंगे हम लोग यहाँ पे, protecting domestic industries from the international competition, ठीक है, तो हमें बचाना पड़ेगा। ओके, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ट्रू और फॉल्स दिया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में। State whether the given statement is true or false. Mechanization of the Indian Indian agriculture, machine आने के कारण Indian agriculture was one of the cause of green revolution. Green revolution आने का जो मेन कारण था वो कहीं ना कहीं भाई मैकेनाइजेशन सिस्टम था। तो ये बात सही है या गलत है ये हम लोगों को सोचना पड़ेगा। बिल्कुल सही बात है, हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, इसको ट्रू लिखेंगे। ओके चलिए, क्यों? क्योंकि हम लोग अगर देखें इंडिया के मैप में तो ये जो ग्रीन रेवोल्यूशन है मेनली ये वाला जो एरिया था, मतलब इसके ऊपर वाला यहाँ पे, तो ये हो गया पंजाब और हरियाणा। तो ये पंजाब और हरियाणा में बहुत अच्छे से यहाँ पे ये जो सीड्स थी एच why we seeds काम करती है। क्यों? क्योंकि वहां पे जो सॉइल है वो कौन सी है भैया, एलुवियल सॉइल है, जो कि मोस्ट फर्टाइल सॉइल मानी जाती है किसी भी चीज के, किसके लिए भैया, तो प्रोडक्शन के लिए। तो यहाँ पे हर साल जो सॉइल है वो क्या होती है, रिचार्ज हो जाती है। इसीलिए यहाँ पंजाब और हरियाणा में बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्या हुआ भाई, यहाँ पे प्रोडक्शन हुआ। किसके कारण? एच why we seeds के कारण। और एच why we seeds को क्या चाहिए भैया सबसे ज्यादा, तो इरिगेशन फैसिलिटी, मतलब कि पानी अच्छा खासा चाहिए। फर्टिलाइजर्स की बात करें तो चार से दस गुना ज्यादा फर्टिलाइजर्स चाहिए, ठीक है, बहुत सारे पेस्टिसाइड्स इसमें लगते हैं भाई, तो ये सारी चीजें चाहिए, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे mechanisation of Indian agriculture was one of the one of the cause of green revolution in India. बिल्कुल सही बात की गई, मतलब इसका आंसर होना चाहिए ट्रू। क्या होना चाहिए भैया आंसर इसका? ट्रू होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ। ये बोलता है एजर्शन और रीजन में many public sector undertaking incurred huge losses due to operational inefficiencies. कहीं ना कहीं बहुत सारे पब्लिक सेक्टर जो है वो कहीं ना कहीं सही से काम नहीं कर पा रहे थे। बहुत सारे क्या थे भैया, यहाँ पे रेड टेपिज्म एक वर्ड यूज किया, मतलब यहाँ पे सरकारी ऑफिसर या सरकार का बहुत ज्यादा इंटरफियरेंस था हर एक काम में। Red tapism was one of the reason for continuation of such enterprise. Red tapism जो है एक बहुत बड़ा कारण है ये सारे चीजों के पीछे। बिल्कुल रेड टेपिज्म जो है हम लोग सरकार को मान ले या सरकारी ऑफिसरों को मान ले, तो एक बार अगर कोई फाइल क्लोज हो गई तो वापस दोबारा खोलना बहुत ही डिफिकल्ट यहाँ पे काम था। ओके, तो यहाँ पे आंसर बोलता है both A and R are true और both A and R are false. मतलब यहाँ पे तो जब हम लोग बात कर रहे हैं तो दोनों ही बातें बिल्कुल सही की गई है। कैसी कही गई भैया? दोनों ही बातें बिल्कुल सही की गई है। तो आंसर क्या होना चाहिए सर जी? इसका आंसर हो जाना चाहिए क्या, both assertion and reasons are true. Assertion और रीजन दोनों ही क्या है यहाँ पे, ट्रू है। ओके, तो अब हम लोग बात करते हैं case study number two complete होने के बाद case study नंबर थ्री की। टॉपिक हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे बोलता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। चलिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट वर्ड से ही समझ में आ रहा है कि जो टॉपिक है वो इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का है, और कुछ हम लोग दिमाग में एनालिसिस करना शुरू कर दें कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है। तो आज जो भी चीजें हमारे पास है, जो भी रिसोर्सेस है, उसका फुल्लर यूटिलाइजेशन हो जाए, बट इसको यहाँ पे हम लोग क्या करें, फ्यूचर में जो भी हमारी जनरेशन आने वाली है उस तक के ऐसा का ऐसा पहुंचाने की कोशिश करें। ओके, तो इसको हम लोग बोलते हैं Sustainable development. क्या बोलते हैं दोस्तों इसको? Sustainable development. चलिए, sustainable development is the synonymous in the minds of many with the colour green and for good reason. कहीं ना कहीं हमें समझ में आता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है ग्रीन की बात करता है। ग्रीन का मतलब यहां सीधा सीधा हो गया भैया एनवायरमेंट से रिलेटेड बात कर रहे हैं यहाँ पे। ओके, चलिए, twenty years ago at the first Earth Summit at Rio de Janeiro in Brazil, जो हमारी बीस साल पहले यहाँ रियो डी जेनेरियो में ब्राजील में क्या हुई थी भैया, समिट हुई थी, जिसमें world leaders set out what today's is conventional wisdom. हमारे लिए क्या कन्वेंशनल विजडम है, तो हमें social and economical human progress करना है। सोशल का मतलब होता है कि हमें अपनी सोसाइटी को बहुत अच्छा बनाना है, लोगों के लिए बहुत अच्छे काम करना है। दूसरा, कहीं ना कहीं यहाँ पे हमें लोगों को क्या करना पड़ेगा भैया, एक्टिविटीज में इन्वॉल्व करना पड़ेगा, जिससे वो अपनी लाइवलीहुड को चला सके, अपनी जो लाइफ है उसको इजीली क्या कर सके भैया, कंप्लीट कर सके। मतलब उनके पास रहना, खाना और सोने की जगह रहे, मतलब फूड, क्लोथिंग और शेल्टर जो है उनके पास अच्छी खासी बनी रहे। Okay, cannot be divorced from environmental protection unless both are advanced together, both will flounder together. कहीं ना कहीं ये दोनों ही एक दूसरे पे क्या है, डिपेंडेंट है, तो हम लोग इनको अलग नहीं कर सकते। मतलब हमें सोसाइटी को, इकोनॉमी को और अपने एनवायरनमेंट को, तीनों को ही यहाँ पे साथ में लेके चलने की बात की गई है। चलिए आगे बात करेंगे हम लोग। Sustainable development is as much about health. कहीं ना कहीं सस्टेनेबल डेवलपमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर आता है उसको हम लोग बोलते हैं हेल्थ। दूसरा आता है एजुकेशन एंड जॉब। अब यहां पे हम लोग बात करें, इसके साथ में तीसरा एक और जोड़ देते हैं हम लोग यहाँ पे इकोसिस्टम, जिसके अंदर में हम लोग बहुत सेफली और सिक्योरली रह रहे हैं। अगर मान लेते हैं यहाँ पे थोड़ा सा भी परसेंटेज एयर में नाइट्रोजन का ऊपर नीचे हो जाए या ऑक्सीजन का ऊपर नीचे हो जाए तो हमारा सर्वाइवल जो है बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगा। Okay, it is about ever widening inclusion and movement away from the decision that erode democratic space and do not address social inequality, intolerance and the violence. अब यहाँ पे बोलता है कहीं ना कहीं हमारे यहाँ डेमोक्रेसी जो है वो बहुत अच्छे से काम कर रही है, मतलब लोगों का यहाँ पे हर चीज में इन्वॉल्वमेंट जो है वो बहुत ज्यादा है। डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है, the people's involvement. सीधे सीधी बात करें हम लोग, मतलब सारे डिसीजन जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ हमारे लोगों के हाथ में है। Sustainable development is about changes that transform improvised people, communities and countries into informed, educated, healthy and productive society. हर तरीके से हर एक जगह पे आप क्या कर सके, अपने आप को अपग्रेड कर सके। यहाँ पे लोगों को यहाँ पे informed किया जाए, मतलब हर चीज उनको पता होनी चाहिए ट्रांसपेरेंट वे में, एजुकेटेड रहे, हेल्दी रहे, ठीक है, एंड प्रोडक्टिव सोसाइटी हो, मतलब कोई भी यहाँ पे लाइबिलिटी ना बने, यहाँ का हर एक इंसान एक एसेट्स की तरह काम करे, तभी कंट्री की ग्रोथ और डेवलपमेंट पॉसिबल है। It is about wealth creation that generate equality and opportunity. अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, जब हम लोग सोशियो इकोनॉमिक की बात कर रहे हैं या सोशियो इकोनॉमिक ग्रोथ की बात करते हैं, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं वेल्थ की बात भी आती है। अच्छा खासा पैसा अगर हमारे पास हो तो हम लोग बहुत अच्छा अपने आप को बना सकते हैं और अपनी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को और ज्यादा हाई कर सकता है। अब इसके कारण इक्वालिटी और अपॉर्चुनिटी भी धीरे धीरे करके क्या होने लग गई है, जनरेट होने लग गई है। ओके, चलिए, sustainable development is about all consumptions and production pattern. अब जाहिर सी बात है चीजों का यहाँ पे प्रोडक्शन करना जरूरी है। अब ये चीजों का प्रोडक्शन अगर होगा तभी तो चीजों का कंजप्शन होगा और ये चेन पॉलिसी जो है वो कंटिन्यूअसली चलते रहेगी। तो प्रोडक्शन और कंजप्शन जो है हम लोग बोले ये कंटिन्यूअसली चलता रहेगा। अब इसी के कारण कंट्री की क्या होगी भैया, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होगी सर? क्यों? क्योंकि यहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो चीज़ों का प्रोडक्शन करना पड़ेगा, जिसके कारण हमारी नेशनल इनकम ग्रो करेगी। नेशनल इनकम ग्रो करेगी तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे हमारी पर कैपिटा इनकम भी ग्रो करेगी, है ना। चलिए, तो हम लोगों को चीजें अब समझ में आने लग गई है भाई। ओके, चलिए, pattern that respect planetary boundaries. But हमें क्या करना है, अपना जो प्लानेट अर्थ है उसको कहीं ना कहीं संभाल के रखना है, संवार के रखना है, नहीं तो ये प्लानेट गया तो हम भी गए। It is all about increasing tolerance and respect for human rights at all levels. और कहीं ना कहीं हर एक जगह पे ह्यूमन राइट्स के हर एक लेवल पे क्या करना पड़ेगा, उसकी रेस्पेक्ट करना पड़ेगा, irrespective of the age, caste, creed, colour, race, religion, male, female, ये सब हटा के हम लोगों को ह्यूमन राइट्स की रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी। Building on the human development legacy. अब ह्यूमन डेवलपमेंट कैसे होगा भैया, तो दो चीजों से होगा। पहला तो एजुकेशन से, दूसरा किससे होगा भैया, आपके ओवरऑल डेवलपमेंट से। एजुकेशन आपको क्या देगी, तो आपको डिसीजन मेकर बनाएगी कि आप क्या बेस्ट कर सकते हैं। Legacy that oriented with the economist like Amartya Sen and the Mahbub Mahbub ul Haq was was captured by the first human development report in nineteen ninety. मतलब हमारे यहाँ के जो इकोनॉमिस्ट थे अमर सेन और महबूब उल हक के जो कंट्रीब्यूशन से ह्यूमन डेवलपमेंट की बात करी गई, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। तो हम लोगों ने कहीं ना कहीं सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ ह्यूमन डेवलपमेंट की भी यहाँ पे बात करी है। अब हम लोग बात करते हैं आगे, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो कि यू एन डी पी है, बताता है एच डी आई की रिपोर्ट क्या बोलता है ये, has long promoted alternative approaches to measures human progress. और बहुत सारे तरीके निकाले जिससे हम लोग ह्यूमन प्रोग्रेस को क्या कर सकेंगे, यहाँ पे मेजर कर सकेंगे। Along with the human development index. सबसे अच्छा तरीका क्या है भैया? H D I, human development index. Today we are building on this legacy by exploring how to adjust the index to reflect environmental sustainable sustainability. अब यहाँ पे हम लोग बात करें, कहीं ना कहीं यू एन डी पी भी बोल रहा है कि हमें ह्यूमन को बचाना, और ह्यूमन की जिम्मेदारी है कि एनवायरनमेंट को बचाना। अगर एनवायरनमेंट नहीं बचेगा तो ह्यूमन बीइंग यहाँ नहीं बचेंगे। So that the government and the citizen might better track real progress toward truly sustainable development. This must be our collective objective. तो हम लोगों का सबका मिलके कलेक्टिव ऑब्जेक्टिव क्या है भैया? सस्टेनेबल डेवलपमेंट और इकोसिस्टम और इकोनॉमिक और सोशल जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करना। चलिए, हमारी जो case study की बात हुई वो कहीं ना कहीं सस्टेनेबल डेवलपमेंट के आजू बाजू में घूम रही थी। कुछ टर्म्स की बात करें तो H D I, human development index, U N D P, ठीक है, और हमारी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, इसकी हम लोगों ने यहाँ पे बात करी। चलिए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर वन पे आते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन क्या बोलता है? Which of the following is not one of the way to attain the goal of the sustainable development. इसमें से ऐसा कौन है जिससे सस्टेनेबल डेवलपमेंट का गोल आप अचीव नहीं कर सकते? यूज क्लीनर फ्यूल्स, बहुत अच्छी बात है। अगर आप क्लीनर फ्यूल्स की बात करते हैं तो एल पी जी, सी एन जी, ठीक है, तो ये सारे क्या है? क्लीनर फ्यूल्स है। तो इसको यूज करने से जीरो लेवल ऑफ क्या होगा भैया? पॉल्यूशन होगा। जीरो लेवल ऑफ पॉल्यूशन होगा तो आपकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो सकती है। Use of traditional knowledge and practices, सही बात है, पुराने लोग क्या करते थे, कहीं ना कहीं पेड़ों को ही भगवान मानते थे या नेचुरल जितनी भी चीजें उनको भगवान मानते थे, तो भगवान मानते थे तो उसकी रेस्पेक्ट करते थे, ठीक है। स्प्रेड अवेयरनेस, अवेयरनेस एक बहुत अच्छा तरीका है अगर आपको किसी भी नेगेटिव चीज से बचना है तो। बोलता है sticking to methods to promote inequalities, क्या इनइक्वालिटीज होनी चाहिए? तो भैया यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है हमेशा इक्वालिटी की बात करता है, सबको बराबर लेके चलने की बात करता है, तो यहाँ इनइक्वालिटीज की तो बात ही नहीं हुई भाई, तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट का गोल नहीं होगा। मतलब answer will be D. Answer क्या होना चाहिए दोस्तों? डी होना चाहिए इसका। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पे, state whether the given statement is true और फॉल्स, या जो स्टेटमेंट दिया गया है आपको ये ट्रू है कि फॉल्स है, हमें ये बताना है यहाँ पे। Okay, as per the U N D P, United Nation Development Programme report, जो कि एच डी आई की रिपोर्ट देता है, education and health are the broader issues of the human development. तो यहां बोल रहा है कि पढ़ाई और दवाई जो मेन मुद्दे हैं, क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, मेन मुद्दे है यू एन डी पी के, बिल्कुल मेन मुद्दे है, क्योंकि इसी से यहाँ पे कंट्री की ग्रोथ और डेवलपमेंट हो पाई। तो आंसर होगा ट्रू। क्या होगा आंसर इसका बेटा? ट्रू आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ क्वेश्चन नंबर थ्री पे हम लोग जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री बोलता है sustainable development and economic growth are dash related. Sustainable development और एनवायरनमेंट, अभी हम लोगों ने बात करा था, ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है, चीजों को बचाना भी है और कंट्री की ग्रोथ भी करना है, तो ये दोनों क्या हो गए, डायरेक्टली हो गए कि इनडायरेक्टली रिलेटेड हो गए? दोनों ही डायरेक्टली रिलेटेड है भाई। इसी दोनों को प्लस करके तो हम लोग अपना इकोसिस्टम जो है वो सही करेंगे। तो आंसर क्या होगा सर जी इसका? आंसर होगा डायरेक्टली रिलेटेड। कैसा होगा भैया? डायरेक्टली रिलेटेड होगा ये एक दूसरे से। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर पे हम लोग आते हैं। एजर्शन और रीजन का क्वेश्चन दिया गया है। कहा गया है sustainable development is about changes that transform improvise people, communities and countries into informed, educated, healthy and productive society. Sustainable development चाहता ही है कि सारे लोगों का ट्रांसफॉर्मेशन हो, वो पुराने जो खराब चीजें चल रही थी उससे हटके नई चीजों पे आए। चीजों को बर्बाद करने से अच्छा है चीजों को बनाना संवारना है, तो ये ज्यादा जरूरी है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट में एजर्शन की बात बिल्कुल सही की गई है। रीजन क्या बोलता है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट एडवोकेट्स, कहीं ना कहीं ये देखता है, वॉचडॉग की तरह काम करता है, about wealth creation that generate socio economic equality and opportunity. बिल्कुल सही बात की गई है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कारण कहीं ना कहीं सोशियो इकोनॉमिक इक्वालिटी क्रिएट होती है और यहाँ अपॉर्चुनिटी भी क्रिएट होती है, मतलब दोनों ही बात जो है बिल्कुल सही की गई है। तो इसका आंसर क्या होगा सर जी? आंसर होगा इसका A, both assertion and reason are true and correct. चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं जो है इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड। बोलता है infrastructure is often called as the lifeline of the economy of a nation. अब मैं बता देता हूं कि इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है। किसी भी चीज को बनाने के लिए जो बेसिक नेसेसिटी होती है उसको कहा जाता है इंफ्रास्ट्रक्चर। तो हमारी कंट्री की बेसिक नेसेसिटीज में आता है road, railways, electricity, water resources, ठीक है ना, एयर ट्रांसपोर्ट। तो ये सारी चीजें जो भी कंट्री के डेवलपमेंट में काम आती है उन सबको हम लोग क्या बोलते हैं भाई? इंफ्रास्ट्रक्चर। तो सीधा सीधा हम लोग बोले कि इकोनॉमी को अच्छा करने के लिए हमें सबसे ज्यादा जरूरत होती है इंफ्रास्ट्रक्चर की, ठीक है। अगर कुछ अच्छा बनाना है तो मसाले लगेंगे, उसी तरीके कंट्री को अच्छा करना है तो भैया इकोनॉमी में किसकी जरूरत पड़ेगी आपको? इंफ्रास्ट्रक्चर की। Okay, it comprises of a well established and well knit network of power, telecom, ports, airports, roads, civil aviation, railways, uh, road transport in a country. हर चीज को एक ही उस पे निट कर देना, मतलब कि उसको उसी में लगा देना। जैसे फॉर एग्जांपल एक चेन अगर बनानी है तो चेन कुछ इस तरीके से इंटर रिलेटेड होके बनेगी।
अब ये जो चेन पूरी बनेगी भैया, इस चेन को ही हम लोग कहेंगे कहीं ना कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर। क्या बोलेंगे दोस्तों? इंफ्रास्ट्रक्चर। तो ये बोल रहा है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ये सब चीज अलग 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 करके जुड़ती है, मगर होता क्या है, इससे कंट्री की ग्रोथ और डेवलपमेंट होती है। Countries need adequate infrastructure so that various economic activities in an economy are executed efficiently. अब ये बोल रहा है कि अगर इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा तो हर चीज एग्जीक्यूट होगी बहुत एफिशिएंटली, स्मूथली और अबव ऑल इन टाइम, और सारा क्या हो जाएगा, इन टाइम हो पाएगा। क्यों? क्योंकि बाकी सारी फैसिलिटीज जो है हमारे पास अवेलेबल है, इसीलिए हमारी ग्रोथ जो है वो बहुत तेजी से काम कर पाएगी, या कंट्री की ग्रोथ जो है बहुत तेजी से काम करेगी। The deficiencies, अब इसमें कमियों की बात करें, in the infrastructural needs of a nation can not be made up of through imports rather than the best approach. अगर हम लोग चीजों को इंपोर्ट करने लग जाएंगे तो हो तो सकती है हमारी कंट्री की ग्रोथ, बट धीरे धीरे करके हम लोग दूसरी कंट्री पे क्या होने लग जाएंगे भैया, डिपेंडेंट होने लग जाएंगे। इसलिए हम लोगों को इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पे सबसे ज्यादा फोकस करना चाहिए। Okay, rather the best approach is that it must be created within the domestic economy to put it on through the higher growth trajectory. ठीक है, कहीं ना कहीं हम लोगों को हायर ग्रोथ की सोचना चाहिए, इंपोर्ट कम करना चाहिए और हमारी कंट्री से एक्सपोर्ट सबसे ज्यादा करना चाहिए। Building of infrastructure requires large and lumpy investment. कहीं ना कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए ह्यूज कैपिटल की जरूरत पड़ती है। Has a relatively long gestation period, और ये लंबे समय तक के चलता है, कोई दो दिन में इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार नहीं होता है, कुछ महीने, कुछ दिन या कुछ साल लग सकते हैं, मगर ये लॉन्ग प्रोसेस में भी कहीं ना कहीं चीजों को अचीव करके देगा। Due to this fact, infrastructural facilities are either built or run by the government and public sector enterprises. या तो सरकार बना ले, या तो हम लोग सबसे अच्छा मॉडल यूज कर सकते हैं P P P, public private partnership model use कर सकते हैं, जिसके कारण ज्यादा से ज्यादा लोगों तक के सुविधाएं हम लोग पहुंचा पाए। And if private sector is permitted to make investment and run infrastructure project, they must be regulated in order to regulate equality infrastructure to one and all in the society. मतलब यहाँ पी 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 मॉडल जो है बहुत ही सक्सेसफुली जो है आजकल वर्क कर रहा है, तो सरकार भी अपना पैसा बचा रही है और प्राइवेट वालों से पैसा लगवा रही है। चलिए हम लोग अब यहाँ पे क्वेश्चन की बात करेंगे। ओके, बोलता है identify the main category of infrastructure mentioned in the above paragraph. तो इसमें मेन आपको बताना है किस चीज पे फोकस किया गया है। ओके, सोशल, इकोनॉमिकल, पर्सनल और फाइनेंशियल। तो यहाँ सबसे ज्यादा बात करी गई है पैसा कमाने से रिलेटेड, मतलब हमारी इकोनॉमिकल कंडीशन को कैसे हम लोग कंटिन्यूअसली बढ़ा सकते हैं, इसकी हम लोगों ने यहाँ पे बात करी गई है। ठीक है, तो हमारा पॉइंट जो है मेनली वो क्या है भैया, इकोनॉमिकल ग्रोथ हमारा मेन पॉइंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोलता है भाई, the demand and supply gap of major infrastructural facility like power, transport can be met through, किसके थ्रू ये मिल सकती है हम लोगों को। तो इसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा भैया, मैंने एक अभी मॉडल बताया था आपको, P P P मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल। ठीक है, मतलब पब्लिक सेक्टर को भी एक्टिव रोल प्ले करना पड़ेगा, प्राइवेट सेक्टर को भी रोल प्ले करना पड़ेगा, तभी जाके हमारी कंट्री जो है दोस्तों वो एक डेवलप्ड नेशन या डेवलप्ड कंट्री बन पाएगी। ठीक है, मतलब दोनों का ही एक्टिव रोल यहाँ पे होना चाहिए, active role of the public and the private sector. और इसको हम लोग मॉडल के नाम से अगर देखें तो कौन सा मॉडल हो जाएगा ये? पीपीपी मॉडल, पब्लिक क्या प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल। चलिए हम लोग अब बात करते हैं, यहाँ पे स्टेटमेंट की बात करेंगे ट्रू और फॉल्स की। तो बोलता है infrastructure is often called as the lifeline of the economy. बिल्कुल सही बात की गई है कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो है कहीं ना कहीं लाइफ लाइन है का भैया इकोनॉमी का। Okay, as it helps in increasing the productivity of the factors of production, कहीं ना कहीं हमारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को बढ़ाता है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में चार चीजें आ जाती है सर जी, क्या क्या? लैंड, लेबर, कैपिटल और enterprise. Okay, and enhancing the quality of life, और इसके कारण जो है क्वालिटी ऑफ लाइफ भी कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो है। बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के कारण हमारी इकोनॉमिकल ग्रोथ होती है और इकोनॉमिकल ग्रोथ में सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन जो होता है वो इंफ्रास्ट्रक्चर का होता है। तो यहाँ पे बात बिल्कुल सही की गई है दोस्तों। चलिए, तो इसका आंसर क्या होगा? यहाँ पे आंसर होगा भैया ट्रू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है? State any one reason as to why infrastructure facilities are mainly built और run by the government and the public sector enterprises. Okay, अब पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस इसको बहुत ज्यादा क्या करती है भैया, इन्वेस्टमेंट करती है, प्राइवेट सेक्टर नहीं करती, क्या कारण होगा? तो हम लोग यहां समझे तो सरकार का सबसे बड़ा रेवेन्यू का जो सोर्स है वो है भैया टैक्स। टैक्स दो तरीके से आता है सरकार के पास, एक तो डायरेक्ट वे में आता है और दूसरा इनडायरेक्ट वे में आता है, जिसको हम लोग डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स कहते हैं। डायरेक्ट टैक्स को एजेंसी संभालने वाली जो है वो है सी बी डी टी, और इसको संभालने वाली जो एजेंसी है वो है सी बी ई सी। एग्जाम्पल्स की बात करें तो यहां पे आ जाएगा भैया इनकम टैक्स, और कंपनी वालों के लिए आ जाएगा यहाँ पे कॉर्पोरेट टैक्स। यहां पे हम लोग बात करें तो सब मिला के एक टैक्स दे रहे हैं आजकल हम लोग, उसको बोलते हैं जी एस टी। तो इंसान क्या करेगा, साल भर में एक बार जो टैक्स देगा वो डायरेक्ट टैक्स देगा, मगर रोज जैसे ही अर्ली इन the morning वो उठेगा सूरज की पहली किरण के साथ, तो क्या करना पड़ेगा भैया उसको ये देना पड़ेगा। और यहाँ पे डॉन और डस्क जैसे ही कंप्लीट होगा, रात भर भी उसको कुछ ना कुछ सर्विसेज चाहिए, तो यहाँ पे चौबीस घंटे उसको कहीं ना कहीं जी एस टी देना पड़ रहा है। तो सरकार के पास बहुत हैवी जो कलेक्शन है वो कहाँ से आता है, इनडायरेक्ट टैक्सेस से आता है, और जो थोड़ा बहुत परसेंटेज है मतलब ट्वेंटी थर्टी परसेंट बोले तो वो तो डायरेक्ट टैक्स से आ जाता है। तो सरकार के पास पैसा यहाँ यहाँ से आता है, बट प्राइवेट एंटरप्राइजेस के पास बहुत ज्यादा पैसा नहीं आ पाता। इसीलिए इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज में मेनली जो इन्वेस्टमेंट होता है सरकार का होता है। और कहीं कहीं आज हम लोग पी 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 मॉडल की बात कर रहे हैं, मगर हर जगह पी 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 मॉडल की बात नहीं की जा रही है। ओके, तो सरकार मेनली इसमें कॉन्ट्रीब्यूशन कर रही है। तो हायर इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट और long gestation period of the project, लंबे समय तक के ये प्रोजेक्ट चलते हैं। दूसरा, इन्वेस्टमेंट बहुत हैवी होने के कारण क्या होता है दोस्तों कि यहाँ पे पब्लिक सेक्टर सबसे ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज में क्या करती है, इन्वॉल्वमेंट करती है, प्राइवेट सेक्टर का बहुत ज्यादा इंटरफियरेंस नहीं होता है। तो इसी के साथ हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे यहाँ पे भाई। चलिए, तो ये एक और हमारी कहानी शुरू होती है। बोलता है the budget estimation of total spending for two thousand eleven twelve is thirty-four point eight three lakh crore. कहीं ना कहीं यहाँ पे बजट का जो एस्टिमेट था उसमें टोटल जो खर्चा हुआ वो कितना हुआ, thirty-four point eight three lakh crore हुआ। तो अब ये टॉपिक समझ में आ गया, मैक्रो इकोनॉमिक्स के बजट वाले चैप्टर से है। The revised estimate for total central spending in two thousand twenty and twenty-one is thirty-four point five lakh crore. The G D P deflator, if one takes fourteen point four nominal G D P growth projection for twenty-one twenty-two given in the budget and eleven percent real G D P forecast given in the latest economic survey. तो ये पूरा बजट का हम लोग को सेशन दिया गया है, इसमें real G D P, nominal G D P की बात करी गई है और टोटल स्पेंडिंग बताई गई है, मतलब खर्चे बताए गए। Economic survey comes to three point four percent. This means that central spending should have increased to a three thirty-five point seven lakh crore to keep it unchanged real terms. Okay, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे ये जो है रियल टर्म्स से हम लोग बात कर रहे हैं, ये पूरा चेंज हुआ। आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पे, the fact that it has not happened implies that the twenty twenty-one budget entails a negative fiscal stimulus to the economy. कहीं ना कहीं ये नेगेटिव फिस्कल की बात कर रहा है, मतलब हम लोग यहां बोल सकते हैं कि फिस्कल डेफिसिट की बात हो रही है। To be sure, one could argue that twenty twenty-one was an abnormal year. कहीं ना कहीं ट्वेंटी ट्वेंटी वन क्या है, एबनॉर्मल ईयर है, and therefore the government is justi justified in rolling back its welfare spending push as the economy gets unlocked and vaccination gains momentum. कहीं ना कहीं अब यहाँ पे हम लोग को जरूरत पड़ने लग गई थी कि कहीं ना कहीं से बाहर से हमारे पास क्या आ जाए दोस्तों, पैसा आ जाए। ओके, तो अब यहाँ पे बोलता है with the rise in the real national income the economic welfare of the people, क्या होगा भैया, अगर रियल नेशनल इनकम बढ़ जाएगा तो भैया जाहिर सी बात है हर चीज बढ़ेगी, तो राइजेस ही होगा। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं दोस्तों। बोलता है if G D P deflator is one twenty five, nominal G D P is fifteen thousand crore, then the real G D P is equals to कितना होना चाहिए दोस्तों। चलिए तो हम लोग इसको सॉल्व करके देख लेते हैं। हम लोगों को पता है कि जीडीपी डिफ्लेटर का जो फॉर्मूला है वो होता है nominal G D P upon real G D P multiplied by hundred. Exam में गए सर जी भूल गए फॉर्मूला क्या होता है, तो भैया एबीसीडी तो याद है, एबीसीडी में पहले आता है एन, तो न्यूमरेटर में एन आएगा, ऐसा याद कर लो, और आर जो है वो बाद में आएगा। चलिए तो रियल जीडीपी जो है वो हमें निकालने को कहा गया है और नॉमिनल जीडीपी और जीडीपी डिफ्लेटर की वैल्यू दी गई है। चलिए तो हम लोग पुट कर देते हैं value one twenty five is equal to nominal G D P जो है वो है fifteen thousand upon real G D P multiplied by hundred. Okay, अब रियल जीडीपी को मैं इस तरफ ले आता हूं एलएचएस साइड में। ओके, अब ये हो गया है fifteen thousand multiplied by hundred divided by one hundred and twenty five. Twenty five से करेंगे तो ये हो जाएगा फोर बाय फाइव और फाइव से करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड और थ्री थाउजेंड इंटू फोर करेंगे तो दोस्तों आएगा ट्वेल्व थाउजेंड। तो आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, इसका आंसर होना चाहिए ट्वेल्व थाउजेंड। मेरे ख्याल से कैलकुलेशन आप लोगों को थोड़ी बहुत समझ में आ गई होगी मेरे भाइयों। चलिए अब यहाँ पे असर्शन और रीजन बोलता है real G D P is always equal to nominal G D P. ऐसा होता है क्या? ऐसा नहीं होता भाई। Real G D P is better measure to make periodic comparison in the physical output of goods and services over different year. तो यहाँ बोल रहा है कि यह स्टेटमेंट क्या है भैया, सही है कि गलत है? तो यहाँ पे स्टेटमेंट दोनों ही जो है वो क्या है, सही दिए गए हैं, ठीक है ना। चलिए ऑलवेज तो नहीं होता but most of the time तो होता है। तो यहाँ पे यहाँ पे एक बात याद रखें कि असर्शन is false, मतलब ये जो कहानी है ये क्या दी गई है आपको, फॉल्स दी गई है, और ये जो रीजन दिया गया है वो क्या दिया गया है यहाँ पे, ट्रू दिया गया है। क्या दिया गया रीजन यहाँ पे, ट्रू दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग इसी के साथ। State the significance of the G D P deflator, ठीक है। अब जीडीपी डिफ्लेटर क्या होता है भैया, हम लोग को पता है नॉमिनल और रियल का क्या होता है भैया, कॉम्बिनेशन होता है। ओके, तो G D P deflator is a tool that shows changes in the price level of the economy over a given period of time. एक पीरियड ऑफ टाइम में जो भी प्राइसेस में चेंज होने वाला है उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे जीडीपी डिफ्लेटर। क्या बोलेंगे दोस्तों यहाँ पे, जीडीपी डिफ्लेटर। चलिए, तो ऐसे ही और बहुत सारे जो क्वेश्चंस है या हमारे बोलें कि जो हमारा एग्जाम होने वाला है सत्रह मार्च को, उसके लिए बहुत सारे अलग अलग हम लोग क्या कर रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप बहुत सारी प्रिपरेशंस कर रहे हैं, जिसमें हमारी जो case study है, चार पांच case study हम लोगों ने पढ़ी, जिसमें ओवरऑल तीन सौ साठ डिग्री एनालिसिस किया हम लोगों ने कि भाई अप्रोच क्या रहनी चाहिए, कैसे हम लोग चीज़ों को याद करेंगे, ठीक है। तो ऐसे ही और वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ। करना है एक छोटा सा काम, क्या करोगे भैया, तो इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, ताकि मैं और आप दोनों मिलकर क्या करें, इस बार बाजी मार जाए कि इसमें भैया सत्रह मार्च को जो एग्जाम होने वाला है इकोनॉमिक्स का, उसमें। Thanks for watching all.